Hello and good morning everybody, कैसे हो आप सब। मैं संदीप कुमार आप सभी का study tips यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि 100 Days Target Batch आप लोगों ने ज्वाइन किया है, अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया इसको फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। ज्वाइन करने के लिए इस चैनल को जल्दी से जल्दी नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पे टाइम टू टाइम आपको हर एक चैप्टर का, हर एक आपका बेसिक नॉलेज से लेकर एडवांस नॉलेज तक के लिए हम लोग क्लासेस लेकर आए हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, है ना। तो चलिए पार्ट वन, जैसा कि हम लोगों ने पिछला एक पूरी चैप्टर कंप्लीट करके number system का हम लोग आगे बढ़े हैं दूसरे चैप्टर की ओर। तो अगर आपने नहीं देखा है अभी तक तो पिछले प्लेलिस्ट में जाकर आप लोग उस number system के बेहतरीन से बेहतरीन ट्रिक्स जो कि आपके समय एग्जामिनेशन में बहुत ही वैल्यूएबल समय को आपको बचाने के, तो उन ट्रिक्स को, बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक्स को आप लोग देखेंगे और सीखेंगे। तो आइए चलते हैं, आज हम लोग LCM और HCF के बारे में आज हम लोग जानेंगे और LCM और HCF के कुछ महत्वपूर्ण ट्रिक्स जो कि आपके समय को बचाएंगे एग्जामिनेशन में। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन का दौर। और ये LCM and HCF का फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, यानी कि फर्स्ट एग्जाम्पल आपका आया है। वह बड़ी संख्या, वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करे जिससे 2840 यानी 2840 एवं 3114 यानी कि 3114 में भाग देने पर क्रमशः 5 एवं 9 शेष बचते हो। ठीक है, तो इसको कैसे निकालेंगे, तो 2840 माइनस फाइव कर देंगे, इसको घटा देंगे और three one four, three one one four minus nine कर देंगे। जितना निकलेगा दोनों का हम लोग अभिष्ट संख्या निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, दोनों का HCF ले लेंगे, तो ये इजीली निकल गया ये HCF। दोस्तों अगर आप HCF, आप HCF यानी बड़े से बड़े नंबर का HCF और LCM का आसान ट्रिक अगर सीखना चाहते हो तो आप कमेंट करें, आपके रिस्पांस के आधार पर मैं वो होता है ना बिना पेन उठाए HCF और LCM वाला कहानी, वो मैं आपको सिखा दूंगा। तो इजीली आप इस नंबर्स को देखेंगे और देखेंगे और दोनों को कैलकुलेट करके आप डायरेक्ट आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है, तो इसका मैं स्पेशल एक क्लास में बता दूंगा अगर आपकी कमेंट्स नीचे आए तो। ठीक है, चलिए तो इसका hot TRICKS देखते हैं कि क्या ज़बरदस्त ट्रिक्स से हम लोग इसको बनाए हैं। एक्चुअली में इसमें करना क्या होता है, वह सबसे बड़ी संख्या जिसमें संख्याओं ए एवं बी में भाग देने पर क्रमशः एक्स एवं वाई जब शेष बच जाए तो वह संख्या कैसे निकालेंगे, तो ए माइनस एक्स कर देंगे और बी माइनस वाई कर देंगे, यानी कि a minus x and b minus y, और दोनों का HCF निकालेंगे। आपके आंसर आपके हाथों में।
तो बहुत ही शॉर्ट टाइम पे हम लोग ये सब क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करने का प्रैक्टिस भी करेंगे और सीखेंगे भी, ठीक है। आप इसमें नंबर्स को चेंज करके आप डेफिनेटली आप इजीली निकाल सकते हो। आप नंबर्स को चेंज करके आप अपने खुद से ही एक दो एग्जांपल बनाओ। अगर आपकी कोई भी तकलीफ़ या दिक्कत होगा तो नीचे कमेंट ज़रूर करना, या कोई क्वेश्चन नहीं बनता है तो हम लोग ज़रूर उसको मिलकर सॉल्व करेंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम, हम लोग चलते हैं। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो आपको सूचना या सूचित किया जाता है कि जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि सब्सक्राइब करते ही आप हमारे इस 100 Days Target Batch में एंटर हो जाओगे। और जो भी एग्जामिनेशन का आप तैयारी कर रहे हो, चाहे वो आरआरबी यानी कि रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड का एनटीपीसी जो कि एनटीपीसी जो कि टायर वन भी बहुत का आ रहा है, अभी हुआ नहीं है, और टायर टू के लिए तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, तो उनके लिए ये ज़बरदस्त बैच है। 100 डेज़ में हम लोग इसको कंप्लीट कराएंगे। इसमें हर एक, अ, हर एक सब्जेक्ट का, जैसे जीके हो गया, जीएस हो गया, करंट अफेयर्स आपका डेली इसमें मिलता है सुबह के सात बजे, आप ज़रूर से ज़रूर जाके वहाँ पे चेक करें। इसके बाद रीजनिंग का भी हम लोग यहाँ पे बैच लेकर आ रहे हैं, ठीक है। तो बहुत ही बेहतरीन बैच आप सभी के लिए है यहाँ पे, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, तो और कहाँ मिलेगा। चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं हम लोग दूसरा एग्जाम्पल। वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिसमें 284, 698 एवं 1618 में भाग देने पर प्रत्येक दशा में 8 शेष बचे। प्रत्येक दशा में मतलब हर एक बार जब भी आप भाग दो तो 8 ही शेष बचे, 8 ही आएगा, ठीक है। तो वो नंबर फाइंड आउट करना है, तो क्या करना है, ट्वेंटी, अ, टू एट फोर में माइनस एट करना है, ठीक है, टू टेन, टू सेवेंटी सिक्स बचेगा। सिक्स नाइन्टी एट जो ये वाला नंबर दिया है इसमें भी माइनस एट करना है, तो इसमें बचेगा सिक्स नाइन्टी। और जो ये नंबर दिया हुआ है सिक्सटीन हंड्रेड एटीन, इसमें भी माइनस एट करना है तो बचेगा सिक्सटीन हंड्रेड टेन। अब तीनों का आपको HCF ले लेना है, ठीक है, HCF ले लेना है तो तीनों का आपका फोर्टी सिक्स बन जाएगा। मैं बार बार बता रहा हूँ, अगर आपको शॉर्ट ट्रिक्स नहीं पता है HCF और LCM कैसे निकालेंगे तो इसके बारे में मैं एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा, क्योंकि यहाँ पे हम लोग डिस्कस कर रहे हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। हम लोग जो प्रीवियस ईयर में आए हुए कुछ क्वेश्चंस हैं उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, तो आप इसको रेगुलर प्रैक्टिस में ज़रूर रखना, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होने वाला है। तो देखते हैं इसका अभिष्ट संख्या निकालने का HOT TRICKS हम लोगों ने क्या लगाया शॉर्ट में, ठीक है। प्रैक्टिस बहुत ही ज़रूरी है, प्रैक्टिस करना आपको बहुत ही ज़रूरी है। वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिसमें एल, एम एवं एन में भाग देने पर प्रत्येक दशा में एक्स शेष बचे। तो क्या करना है, एल माइनस एक्स, फिर एम माइनस एक्स, फिर एन माइनस एक्स, तीनों संख्या का HCF निकाल देना, आपका आंसर आपके सामने आ जाएगा, ठीक है।
देखिए मैं पिछले क्लास में भी बताया था और इस क्लास में कि विदाउट प्रैक्टिस कुछ भी नहीं हो पाएगा। मैं बता रहा हूँ, कोई भी अगर ये दावा करता है कि आप एक बार देख लें आपको ज़िंदगी भर याद हो रहेगा, ये गलत फहमी में बिल्कुल मत रहिएगा, ठीक है। ये गलत फहमी में मत रहिएगा। आप ट्रिक्स सीखिए, सबसे सीखिए, हर एक चैनल से सीखिए, हर एक टीचर से सीखिए, लेकिन आपको उसको प्रैक्टिस में लाना होगा। अदरवाइज़ क्या होगा कि आप एग्जामिनेशन में जब जाओगे तो आपका कन्फ्यूज़न स्टार्ट हो जाएगा। थोड़ा सा भी क्वेश्चन घुमा दिया जाए ना, और अगर उस क्वेश्चन को आप नहीं समझ पाओगे तो दैट मीन्स आप वहाँ पर ट्रिक्स क्या, आप इसको लॉन्ग मेथड से भी सॉल्व नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो खैर लॉन्ग मेथड से तो सॉल्व करना ही नहीं है वहाँ पे, क्योंकि आपके पास उतना टाइम ही नहीं रहेगा उसके लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, एग्जाम्पल नंबर थ्री। देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, दो संख्याओं का लॉसो यानी कि LCM उनके मौसो यानी कि HCF का 210 गुना है, ठीक है। दो संख्याओं का लॉसो एवं उनके मौसो का 210 गुना है। दोनों संख्याओं में एक संख्या 90 है एवं उनके लॉसो तथा मौसो का योग इकतीस सौ पैंसठ है। बताइए दूसरी संख्या क्या है। तो इस दूसरी संख्या को आपको निकालना है यहाँ पे। तो कैसे इसका सॉल्यूशन देखते हैं, तो दूसरी संख्या इक्वल टू हो जाएगा इकतीस सौ पैंसठ का स्क्वायर कर देना है आपको, इंटू टू हंड्रेड टेन कर देना है, डिवाइडेड बाय टू टेन करके आपको इंटू वन कर देना है। इसके बाद उसका स्क्वायर कर देना, तो आपका जितना भी आंसर आएगा यहाँ पे आपके सामने आपका इजी आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। तो आप इसको ध्यान देंगे, इजीली आपका सारा आंसर्स आपके सामने आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं अगला क्या मेरा क्वेश्चन है। अभी इसका ट्रिक्स के बारे में थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं कि और भी क्या इसमें ऐड किया जा सकता है। ओके, तो अभी देखिए इसमें थोड़ा सा और भी ट्रिक्स को यहाँ पे लगाया नहीं गया है एक्चुअली। थोड़ा सा इसको फिर से मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, इसको मैं फिर से लगा देता हूँ, लिख देता हूँ। देखिए इसमें करना क्या था, ये बटे क्या करना था 210, ठीक है, 210 प्लस वन, यहाँ पे थोड़ा सा गलती कर दिया गया है, लिख टाइप करने में मिस्टेक हो गया है। इसको कुछ इस तरह से हम लोग ट्रिक्स लगाते हैं इंटू नाइन्टी। अब जो आपका सॉल्यूशन आएगा वो आएगा 525। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा, 525, 525, ये हो जाता है, टाइप मिस्टेक हो जाता है, तो ये टाइपिंग मिस्टेक हो गया है। इसका ट्रिक्स कैसे लगना है वो चीज़ मैं बताता हूँ। देखिए ये चीज़ क्लियर हो गया ना, कुछ इस तरह से ट्रिक्स लगेगा, टू टेन प्लस वन का होल स्क्वायर इंटू नाइन्टी, ये ट्रिक्स है आपका यहाँ पे। देखिए इसमें तीन तरह का हम लोगों ने HOT TRICKS आपको बताए हैं। कैसे, तो अगर दो संख्याओं का लॉसो यानी कि LCM उनके मौसो यानी कि HCF का x गुना हो एवं उनके लॉ LCM तथा म HCF का योग यानी कि एडिशन ए हो, तब म अगर आपको निकालने बोला जाएगा तो डायरेक्ट आप लोग ए बटे एक्स प्लस वन कर देंगे तो ये आपका आंसर निकल जाएगा म अगर लॉ निकालने बोला जाएगा यानी कि LCM निकालने बोला जाएगा तो ए इंटू एक्स करना है divided by x plus one कर देना है, तो ये आपका LCM निकल जाएगा इसका। ओके, इसके बाद यदि पहली संख्या, ठीक है, पहली संख्या अगर m दिया होगा, मान लिए यहाँ पे m दिया होगा, पहली संख्या यहाँ पे m दिया होगा, तो दूसरी संख्या कैसे निकाल सकते हैं? तो दूसरी संख्या निकालने के लिए जैसा कि अभी हम लोगों ने ऊपर में देखा a square into x divided by x plus one का होल स्क्वायर इंटू एम, यही वाला ट्रिक आपको लगाना है। तो यही वाला ट्रिक यहाँ पे हम लोगों ने लगाया है। थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हो गया था तो इसको कोई बात नहीं, मैं पीडीएफ में सुधार दूंगा। और अगर आपको इसका फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ चाहिए, ये पीडीएफ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, ठीक है, आपको प्रैक्टिस के लिए भी, और जो टिक्स ट्रिक्स है, TIPS है जो, वो इजीली आपके पास रह जाएगा। तो इसको आप फ्री ऑफ कॉस्ट अगर पीडीएफ पाना चाहते हो तो नीचे टेलीग्राम का एक लिंक दिया होगा, उस टेलीग्राम लिंक में आप जाकर फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पे जाके ले सकते हो, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे, ये क्वेश्चन क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट टाइप का पैटर्न। देखिए हम लोग यहाँ पे बहुत अलग-अलग टाइप के पैटर्न्स बात करते हैं जो कि आपका प्रीवियस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। कोई भी जैसे एसएससी का आप तैयारी कर रहे हो, एनटीपीसी का तैयारी कर रहे हो, या आ, रेलवे का, या कोई और भी बोर्ड्स का, तो बहुत सारे पैटर्न्स एक दूसरे से मैच करते हैं, बहुत सारे पैटर्न्स एक दूसरे से मैच नहीं करते हैं। तो वो सारे पैटर्न्स आपको यहाँ पे दे दिए गए हैं, सारे अलग-अलग टाइप के पैटर्न, सारे अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन, क्वेश्चंस को पूछने के तरीके अलग-अलग जो होते हैं, उन सभी को यहाँ पे हम लोगों ने ऐड किया हुआ है। तो आप लोग एक बार प्रैक्टिस करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है, ठीक है, समय बचाने के लिए भी और साथ-साथ आपका रिवीजन के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। आप अगर लॉन्ग मेथड से जानते हो तो आप एक बार बना के देखो लॉन्ग मेथड से, लॉन्ग मेथड से, चूँकि लॉन्ग मेथड आपको एग्जामिनेशन में बनाना तो है ही नहीं, है ना, तो एक बार लॉन्ग मेथड से आप भी बना के देखो और इस मेथड से आप बना के देखो, आपको जो इजी लगे आप उसको प्रीफर करो। मैं ये नहीं कहता कि आप यही वाला मेथड यूज़ करो, आपको जो भी समझ में आ जा रहा है वो करो आप, लेकिन आपको वहाँ पे सॉल्व करना है without confusion, without any hesitation, है ना। तो मेरे ख्याल से ये आपका बहुत ज़्यादा टाइम बचाएगा, ये सब जो ट्रिक्स हम लोगों ने मेहनत करके बनाया है आप लोगों के लिए, तो बहुत ज़्यादा टाइम भी बचाएगा। और आपको एक बार अगर थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लोगे, थोड़ा सा मेहनत करोगे इसके पीछे, तो डेफिनेटली आपको वो चीज़ हासिल हो जाएगा। लेकिन आपको मेहनत करना ही पड़ेगा, आपको प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा। बगैर प्रैक्टिस आप किसी भी ट्रिक्स और TIPS को याद करके नहीं रख सकते हो, ठीक है ना। आपको प्रैक्टिस कीजिए, आपका बहुत ही अच्छा EXAM जाएगा, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन में देखते हैं, वह संख्या ज्ञात करें जिसका वर्ग यानी कि स्क्वायर, स्क्वायर 130 एवं 50 के वर्गों के अंतर के बराबर हो। मतलब कोई एक संख्या है, कोई एक संख्या है, इसका जो वर्ग होगा, ओके, इसका एक्स स्क्वायर जो होगा तो वो 130 का और 130 का स्क्वायर माइनस 50 के स्क्वायर के बराबर होगा। यही वाला सवाल पूछ रहा है, तो आप इसको कर सकते हैं तो करो। तो देखो इसका ट्रिक्स हम लोग कैसे लेते हैं, रूट अंडर 130 प्लस पचास इंटू एक सौ तीस माइनस पचास। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो रूट अंडर 180 गुना 80 बराबर 120। अगर आपको रूट ओवर किसी भी बड़े से बड़े संख्याओं का रूट ओवर आपको निकालने में परेशानी होती है तो आप नीचे कमेंट करें, मैं आपको इतना इजी ट्रिक्स बताऊंगा। कमेंट आप करोगे तब, क्योंकि आप कमेंट करोगे तो हमें थोड़ा सा ये मिलेगा, प्रोत्साहन मिलेगा कि हाँ बच्चों को ये चीज़ पता होना चाहिए, ये चीज़ उन, उनको जानकारी के लिए चाहिए या ये चीज़ वो जानना चाहते हैं, तो हम इसके लिए स्पेशल वीडियो बनाएंगे, ठीक है। तो यदि इसका ट्रिक्स देखते हैं क्या क्या इसका ट्रिक्स में कहता है, हम लोगों ने इसको जो अरेंज किया, यदि कोई संख्या दो संख्याओं x एवं y के वर्गों के अंतर अंतर के बराबर हो, यानी कि किसी भी संख्या का वर्ग का वर्ग, ठीक है, किसी भी यदि कोई संख्या का वर्ग किसी संख्याओं के x एवं y के वर्गों के अंतर के बराबर हो, तब संख्या क्या होता है, root over x plus y और x minus Y, ठीक है। तो इसी को आपको याद रखना है, यानी कि root over x plus y into x minus y, okay. तो ये आपका आंसर हो गया। आगे बढ़ते हैं, फिफ्थ नंबर क्वेश्चन में क्या है, यदि एक व्यक्ति अपने फ्लैट के बच्चे, प्रत्येक बच्चे को उतने ही टॉफ़ी, देखिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप आपने अगर प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बनाना स्टार्ट किया होगा तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको मिलते होंगे वहाँ पे, है ना। तो इसको देखो कितना आसानी से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, और हम लोग एक लॉन्ग मेथड में करते हैं तो कितना ज़्यादा भारी भरकम टाइप का लगता है। यदि एक व्यक्ति अपने फ्लैट के प्रत्येक बच्चे को उतने ही टॉफ़ी देता है जितने की बच्चों की संख्या है, जितने की बच्चों की संख्या है उतना ही टॉफ़ी देता है, याद रखना है। ये सब क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा दिया जाता है तो लगने लगता है कि बहुत ज़्यादा टफ है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। यदि उसने कुल फोर जीरो नाइन सिक्स चार हज़ार छियानवे टॉफ़ियाँ बांटी हो तो इस फ्लैट में बच्चों की कुल संख्या कितनी है, यानी कि नंबर ऑफ चिल्ड्रंस, ये नहीं पूछा जा रहा है। तो देखो क्या कर रहे हैं हम लोग, इसका रूट ओवर जितने आपने यहाँ पे टॉफ़ियाँ लिया है उतना आपने रूट ओवर कर दिया तो डायरेक्ट आपके लिए आंसर आ गया, ठीक है। इसको आप लॉन्ग ट्रिक में भी, आप लॉन्ग जो आप मेथड जानते हो उसमें बना के देखो कितना लंबा जाता है, और देखो यहाँ पे कितना इजी है, है ना। अगर इसका स्क्वायर रूट आपको नहीं याद है तो कैसे आप निकालोगे, उसका इजी ट्रिक्स मैं आपको कभी और बताऊंगा, लेकिन आपको नीचे कमेंट करोगे अगर आपको जानने की इच्छा है तो आप चुटकियों में ये निकाल लोगे बड़े से बड़े नंबर्स के स्क्वायर, ओके ना, बड़े से बड़े से नंबर से स्क्वायर।
देखिए यहाँ पे क्या होता है, यदि x बस, इसका HOT TRICKS देखते हैं कि क्या है। यदि x वस्तुएं कुछ व्यक्तियों में इस प्रकार बांटी जाए, प्रत्येक व्यक्ति को उतना ही वस्तुएँ मिले जितनी की व्यक्तियों की संख्या है, ठीक है, तभी व्यक्तियों के बराबर क्या होगा, root under x, root under x, यही वाला आपका आंसर होगा, ठीक है। तो आई होप आपको आज का सेशन बहुत ही अच्छा लगा होगा। तो आज के लिए कुल मिला के इतना ही। आपको थोड़ा सा free of cost, uh, 100 target batch के बारे में बता देता हूँ, और हमारे साथ जुड़ने के लिए आपको थैंक यू सो मच। इसी टाइम में आपको हर एक टाइम मिलते रहेगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों के लिए लाया है, अ, 100 Days Target Batch, ठीक है। ये study tips यूट्यूब चैनल पे, तो उसके लिए आप सब्सक्राइब कर लो, जहाँ पे हमारी संकल्प होती है आपकी जीत के लिए, ठीक है। और ये संकल्प आपको भी करना है, तभी आप जीत पाओगे। MATHEMATICS का आपका यहाँ पे 10 बजे सुबह 10 बजे आपका वीडियो आ जाता होगा। रीजनिंग का आपका शाम को 6 से 7 बजे आपका वीडियो आ जाएगा। जीके जीएस का 1 बजे 1 पीएम में आपका वीडियो आ जाएगा। और करंट अफेयर्स सुबह के 7 बजे आपके डेली अपलोड कर दिए जाते हैं, जो कि आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स आपके एग्जामिनेशन का व्यू से, जैसे कि एसएससी के CGL, CHSL या CPO वगैरह का आप एग्जाम देते होंगे, आरआरबी के NTPC tier 1, tier 1 and tier 2 दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है, और GROUP D के जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ और किसी भी टाइप्स का आप सरकारी नौकरी, गवर्नमेंट जॉब या इस टाइप्स के जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस बैच को ज्वाइन करके आप आसानी से क्रैक कर सकते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। इसमें आपको पीडीएफ वगैरह सब फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल होगा। आप टेलीग्राम लिंक पे जाके ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे मिल जाएगा। आप हमें Facebook, Instagram, YouTube, WhatsApp and Telegram में फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में इसके LCM & HCF के सेकेंड पार्ट के साथ और ज़बरदस्त ट्रिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, टेक केयर और कीप स्टडी, कीप स्माइलिंग एंड मेहनत करते रहिए। Thank you so so much. मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में।